बारिश का सीज़न है, हर तरफ़ हो रही है बारिश। बारिश में कुछ टेस्टी सा, कुछ अलग सा, रोज़ से अलग बनाने का और खाने का दिल करता है। मेरा फेवरेट है गर्मा गर्म sambar, soft sponge, instant idli और काजू वाली चटनी जो कि झटपट से बन जाती है। आपको सबसे ज़्यादा बारिश में क्या खाने का दिल करता है, आप क्या बनाते हो मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा और आज की बहुत टेस्टी वाली चटनी ज़रूर ट्राई करना।
गुड मॉर्निंग, हैप्पी ट्यूसडे। आज क्या बनाऊं, सुबह से बहुत आलस आ रही हूँ मैं। अक्सर ही लोग पूछते हैं ना कि आपको आलस नहीं आता क्या, रोज़ रोज़ बनाना करना। आज एक्चुअली ऐसा लोग हो रहा है। सुबह शुभम की स्कूल थी, तब तो बड़े आराम से उठे, भाई बच्चे का टिफ़िन बनाना है, मम्मी एकदम ऐसे जागृत रहती हैं। रात में ही थोड़ा सा आटा उसके लिए करके रखा हुआ था जब रोटियां सेकी थी कि सुबह उसके बस का टिफ़िन रहता है, तो उसकी टिफ़िन के लिए थोड़ा सा आटा बचा के रखा। बन गई रोटियां, फटाफट से भिंडी काटी, छौंक दिया, टेंशन फ्री। मतलब शुभम का टिफ़िन के लिए थोड़ी सी भिंडी काट के तुरंत छौंक जाती हैं और उसका वो बन गया रोटी, या कुछ ऐसा आलू भुजिया या तोरई की सब्जी, मतलब सब्जी रोटी मैं हमेशा से बच्चों को देती हूँ। पहले दो बच्चे हुआ करते थे, नहीं नहीं पहले तीन बच्चे हुआ करते थे, <laughs> हस्बैंड का टिफ़िन और दोनों बच्चों का, फिर शुभी भी थी और फिर शुभी चली गई तो फिर दो लोगों का होता था, और जब एक का है तो शुभम का है तो बड़ा मज़े से बन गया। अच्छा शुभम चला गया, थोड़ी देर बैठ गई मैं, <laughs> अब आलस्य आ गई, मतलब अब उठ रही हूँ कि अब बनाऊँ बनाऊँ, तो अब मन नहीं कर रहा करने का। तभी मुझे बातें याद आ जाती है जब लोग मुझसे पूछते हैं क्या आपको कभी ऐसा नहीं लगता कि आज खाना नहीं बनाया, आज आलस आ रहा है, आज मन नहीं कर रहा है, आज मेरा ऐसा ही सेम वही हाल, ऐसा लग रहा है बस बैठे रहो। नहीं, लेकिन करना तो है ही। जब शुभम का टिफ़िन विफिन बन गया था ना, तो उसके बाद ही मैंने सूजी रवा भिगो के रखी है ताकि वो आधा एक घंटे में अच्छी सी सेट हो जाती है। फिर आराम से आलस करते करते आगे के काम हुए, नहाना धोना भी हो गया। अब चलो बनाते हैं क्या गर्मा गर्म इडली sambar, तो उसी की हो गई तैयारी, चलिए शुरू करते हैं।
जैसा कि मैंने बताया, सुबह तो मन ही नहीं कर रहा था काम करने का, तो यूं ही कुछ अचानक से बनाने का, इंस्टेंट बनाने वाली जो प्लानिंग के हिसाब से बनाई जा रही हैं, तो ये इंस्टेंट इडली जिसको मैंने सूजी रवा और बटर मिल्क यानी कि मट्ठे में भिगो के रखा था। काफ़ी अभी देखा तो गाढ़ा सा हो गया है क्योंकि सूजी है वो सोक कर लेती है दही मट्ठा जो भी है। तो अभी मैंने आधा ग्लास फिर से डाली है वो बटर मिल्क। मैंने टोटल इसी में ही भिगो लिया था, दो तीन कप के करीब सूजी थी और तीन कप करीब मट्ठा था। अभी मैंने नमक डाल करके मिक्स कर दिया। आप चाहें तो तीन कप सूजी में दो कप दही और फिर दो कप पानी डाल सकते हैं, तो कितना पानी लगे वो तो कम ज़्यादा हो सकता है। अभी मैंने हाफ़ कप ली है तूर दाल, दो बड़े चम्मच जितनी मसूर डाल, डाली है और इसे धुल लिया है। हल्दी पाउडर, नमक डालेंगे, दो टमाटर को कट करके कुकर में ही रख देंगे और तीन चार मैंने मिर्ची भी डाल दी है, जिससे एक साथ इसमें बॉईल हो जाएँगी और फिर हम इन्हें मिक्स कर लेंगे। तो अलग से मिर्ची निकालने का काम नहीं होगा और ये अलग से शुभम निकाल देगा। पैन में तेल गरम किया, चुटकी भर हींग डाली है और काश्मीरी लाल मिर्ची फ्राई कर लेंगे। इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज भी पतला कट करके फ्राई कर लेंगे। प्याज को सॉफ्ट होने तक पकाना है, बहुत फ्राई नहीं करना है। एक टमाटर भी डाल दिया है, साथ ही नमक डाल दिया है, मिक्स कर दिया जिससे टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो प्याज और टमाटर को हमें सॉफ्ट होने तक पकाना है। बस बीच बीच में इसको हिलाते जा रहे हैं और अगर हम इसे ढक देंगे तो जल्दी से पक जाएगी। इससे पहले मैंने गैस भी बंद कर दी है क्योंकि ये पक चुके थे टमाटर प्याज। अब इसमें डाला है बारह पंद्रह काजू और दो बड़े चम्मच जितने भुने हुए चने। ये रोस्टेड चने जो आते हैं ना, दालिया, वो डाला है। इससे इसका टेस्ट तो आता ही है, पर काजू से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फ़र्स्ट टाइम मैंने डाला है। अभी इसको ग्राइंडर जार में डाल करके पानी के साथ मैंने हाफ़ कप पानी डाल करके इसकी चटनी तैयार कर ली है और ये चटनी बहुत ज़्यादा टेस्टी थी। तड़के पैन में दो चम्मच ऑयल गरम करेंगे, बस इसमें राई, हींग और करी पत्ता, लाल सूखी मिर्ची का तड़का लगाएँगे और इसे डालेंगे हम चटनी के ऊपर। ये चटनी कमाल की टेस्ट होती है, काजू डालने से इसका टेस्ट इन्हांस करता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, इतना क्रीमी क्रीमी सा और मज़ा ही आ जाएगा। मतलब आप एक बार इसे ट्राई करेंगे ना तो आपको लगेगा हर बारी जब भी मैं इडली बनाऊँ तो मैं यही चटनी बनाऊँगी, परफेक्ट एकदम हिट रेसिपी है ये। अभी इसे मैंने साइड में रख दिया और अब चलो sambar की करेंगे तैयारी। मैंने ज़्यादा सा हरा धनिया भी कट कर लिया है, करी पत्ता निकाल लिया है, लाल सूखी मिर्ची ले ली है, आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरे, आधा चम्मच मेथी दाना, आधा चम्मच उड़द की दाल और आधा चम्मच लेंगे चने की दाल। ये सारी चीज़ों का हम लगाते हैं तड़का और इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग चुटकी भर। ये सारी चीज़ें एक प्लेट में निकाल के साइड में रख ली हैं तड़के के लिए और अब पतले पतले स्लाइस कट किए हैं प्याज के। प्याज और ये बस खड़े मसाले, इन सब तड़के में बहुत अच्छा टेस्ट आता है sambar में। सब्जियों का तो खैर अलग ही है मतलब अलग ही टेस्ट रहता है, नो डाउट। लेकिन अगर आपको बिना सब्जी वाला sambar बनाना है, कुछ इंस्टेंट सा बनाना है, कोई मेहमान आ जाए या फिर आपको ही बारिश में खाने का दिल कर रहा है, बस बनाना और खाना है, तो बस ये बेस्ट रेसिपी है। अभी जब मैंने कुकर खोला तो टमाटर सॉफ्ट हो चुके थे, बॉईल हो गए हैं, उनका छिलका निकाल के फेंट लिया है। ये है अगारो का hard anodised kadhai with glass lid और इसमें मैंने डाला है सरसों का तेल गरम करने के लिए और इसमें बनाऊंगी मैं sambar.
का तड़का। तड़के के लिए लिया है करी पत्ता, लाल सूखी मिर्ची, हींग, राई, जीरा, मेथी दाना, चना दाल और उड़द दाल। ये सारी चीज़ें एक ही साथ मैंने डाल दी है तड़के के लिए और इनको अच्छा से पहले तड़कने फड़कने देंगे, <laughs> उसके बाद डालेंगे कटी हुई प्याज और इसे डाल करके भी भून लेंगे। प्याज को फ्राई तो नहीं करना है बहुत ज़्यादा, लेकिन हाँ फिर भी कलर चेंज होने लग जाए, सॉफ्ट सी हो जाए प्याज, उतना ही उसे भूनना है, बहुत ज़्यादा ऐसे करारी नहीं करनी है। अब इसे मिर्ची पाउडर और दो बड़े चम्मच sambar मसाला, बस इतने ही मसाले डाले हैं मैंने, और कोई मसाला नहीं डाला है। दो बड़े चम्मच sambar मसाला और एक चम्मच मिर्ची पाउडर डाल करके प्याज में मिक्स करने के बाद इमली का पानी डाला है। इमली का पल्प मैंने पानी में डाल करके भिगो के रखा था, वो भी मिक्स करके पका लिया है और फिर डाल दी है दाल। दाल को मिला के हिला देंगे और इसको उबाल आने देंगे। थोड़ा सा मैंने नमक भी डाला अभी, वैसे दाल पकाते वक्त भी डाला था, इस बात का ध्यान रखें। और बस अब इसको ढक दिया है मैंने, Glass Lid है, इसको कवर कर दिया है कढ़ाई को। इसको उबाल आने देंगे दाल में। अब ये दाल का काम भी देख लो, sambar तैयार। तो ये झटपट से बन जाता है ऐसा इंस्टेंट वाला sambar. और इसमें जो झाग है दाल का, उसे बीच बीच में चम्मच से निकालती जा रही थी मैं। लास्ट में डालेंगे कटा हुआ धनिया पत्ता और धनिया पत्ता डाल करके मिक्स कर लेंगे और बस गर्मा गर्म ये sambar इतना टेस्टी लगता है। और जितनी बार आप गर्म करते जाएंगे, जैसे फैमिली में होता है दो तीन बार अलग अलग टाइम में लोग खा रहे हैं, हर बार आप गर्म कर रहे हो और अच्छा और अच्छा और अच्छा टेस्ट होता जाता है जितनी बार खोलता है वो sambar मसाले में। कढ़ाई में पानी डाल के गर्म करने रखा है और जो इडली की प्लेट है उसे मैंने ग्रीस कर लिया है, घी लगा दिया था और उसे रख दिया है। जो बैटर हमने सुबह तैयार करके रखा था सूजी दही वाला, और इसमें मैंने अभी डाला है एक पैकेट इनो और पूरा मिक्स कर दिया है, क्योंकि ये instantidli बन रही है, फर्मेंटेड बैटर नहीं है। फर्मेंटेड बैटर दाल चावल का होता है, उसमें मैं नहीं डालती हूँ इनो, लेकिन सूजी वाला जो instantidli बनाती हूँ उसमें मैं डालती हूँ, इसलिए मैंने डाला है। ये टोटल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इनो स्किप कर सकते हैं, आपको नहीं डालना है, ये मेरी चॉइस है इसलिए मैंने डाला है। और instantidli जब भी बनानी होती है तो मैं ज़रूर डालती हूँ। बस अब मैंने यहाँ पर दूसरी प्लेट भी रेडी कर ली है। दो प्लेट हैं इस कढ़ाई में, पर मैं एक साथ नहीं लगाती हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है या मेरे साथ ऐसा हुआ एक बार, नीचे की प्लेट की जो इडली फूलती है तो वो दूसरी प्लेट में टच करके उसका शेप बिगड़ जाता है, इसलिए मैं हमेशा एक प्लेट एक बार में ही लगाती हूँ, जिससे वो अच्छी लगती है बड़ी बड़ी सी फूली फूली इडली का शेप देखने में। दो लगाने में लगा सकते हैं, पक भी जाएंगी, पर वो टच हो जाती है प्लेट ना जब नीचे वाला फूलता है, या बहुत छोटी छोटी सी बनानी हो तो एक अलग बात है। मैं बड़े साइज़ की भी बनाती हूँ पूरी भर के फुल, तो वो मुझे ऐसी ही अच्छी लगती हैं। और फर्स्ट प्लेट हमारी ठंडी हो चुकी है तो बस इसको अनमोल्ड कर लेंगे। जब भी प्लेट से इडली ठंडी हो जाती है ना तभी अनमोल्ड करती हूँ मैं, जिससे हमारी प्लेट में ज़रा भी रहती नहीं है इडली।
टच उसमें पूरी क्लीन निकल जाती है। तब तक सेकंड बैच भी रेडी हो गया है, स्टीम हो गया है। बारह से पंद्रह मिनट लगते हैं, दस बारह मिनट में मतलब इडली रेडी हो जाती है। दूसरी प्लेट भी मैंने सेट करके रख ली थी, तो ऐसे एक के बाद एक के बाद एक को स्टीमर में रखती हूँ, एक को यहाँ रखती हूँ वुडन प्लेट में। और जिससे काउंटर टॉप गंदा ना हो, ये सबसे अच्छी टिप लगती है मुझे, क्योंकि इडली की प्लेट्स अगर काउंटर टॉप में रखो तो वो जो होल्स होते हैं उससे वैसे ऐसे फैल के चिपक जाता है, फिर वो पूरा क्लीन करना पड़ता है ना, इसलिए मैं एक प्लेट उसमें रखती हूँ। और बस लास्ट बैच ये था, फोर प्लेट तैयार हुई हैं टोटल, और लास्ट में एक इडली कम थी वो उस प्लेट में <laughs> उतना ही बेटर था। और ये बहुत सॉफ्ट स्पॉन्जी इडली है, दही ज़्यादा खट्टी नहीं लेना वरना वो खट्टा वाला टेस्ट आता है, वो मुझे अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं एकदम फ्रेश दही या फिर फ्रेश बटर मिल्क का ही यूज़ करती हूँ। बस भले ही भिगो के ज़्यादा देर के लिए रख दो। तो सुबह ही सोचा था कि ये बनाएंगे, उसी हिसाब से शुभम जब स्कूल गया उसके बाद ही मैंने भिगो दी थी सूजी। अब शुभम के लिए तो ये सरप्राइज़ है, आज शुभम स्कूल से आएगा <laughs> और जैसे दे मम्मा खाने में क्या बनाए, वो सोचेगा कि दाल चावल बनाया होगा कि सुबह सब्जी रोटी टिफ़िन में दी है, तो अब उसे मिलेंगी इडली, तो उसकी तो लॉटरी निकल जाएगी, क्योंकि शुभम को <laughs> बहुत पसंद है। दाल राइस तो बनाना ही था, पर मैंने सोचा चलो sambar और इडली का करते हैं, तो नहीं करने का मन था काम, तो इतने तामझाम हो गए। सोचो हम लोगों की <laughs> ऐसी ही आदतें हैं ना, वही होता है, शुरू शुरू में लगता है करें कि नहीं करें, फिर करने लग जाओ तो सब हो जाते हैं काम। तो फाइनली तैयार हो चुका है sambar, चटनी और इडली। और इसके बाद ही किचन क्लीनिंग, क्योंकि ये जो तामझाम वाले काम होते हैं इनमें बर्तन बहुत निकलते हैं, और निकल बर्तन बहुत भले ही ना हो, साइज़ बड़े होते हैं, इस वजह से सिंक भर जाता है। तो वो सब पूरा क्लीनिंग कर लिया है मैंने। और जैसे ही फिर अपनी प्लेट लगा रही हूँ मैं, तो ये सॉफ्ट स्पॉन्ज इडली और sambar गरम और चटनी, और बाहर हो रही है बारिश, तब तो सोचो आनंद डबल हो गया, मज़ा ही आ गया। और ये चटनी इतनी कमाल की टेस्ट है कि प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है, आपने भुने चने डाले होंगे, मैं तो हमेशा डालती थी, पर काजू डाल के ज़रूर ट्राई करना, उससे तो टेस्ट तो वाव हो जाएगा एकदम, बहुत ही बढ़िया। और sambar चटपटा तीखा मेरी पसंद वाला, इसमें कोई सब्जियां बच्चे साइड में नहीं करते, ये अच्छी बात होती है, पूरा sambar फिनिश होता है। और इडली में वैसे भी पतला sambar ही अच्छा लगता है। तो आज जो सब लोग गर्मा गर्म इडली sambar चटनी खाते हैं। <laughs> आपने क्या बनाया ज़रूर बताना। Thanks for watching.